यूपी के 12 बंकी जिले में मुख्यमंत्री योगिया दितनाथ के कारिक्रम में भाचपाईयों ने ट्राफिक नियमों की धज्यां उड़ाई बिना हैलमिट की तिरंगा यात्रा के दोरान बाइक से फरराटे भरते दिखाई दिये ये तिरंगा यात्रा अलग-अलग छेत्र में चलकर मुख्यमंत्री योगिया दितनाथ के कारिक्रम में शामिल होने आई थी जहां एक बाइक पर बिना हैलमिट के एक नहीं दो नहीं तीन तीन लोग बैठे दिख रहे थे वो भी पुलिस कर्मियों के सामने यूपी के 12 बंके जिले में विभिन योजनाओं के शला न्यास और लोकारपन के साथ सरकारी योजनाओं के लाभारतियों को प्रमाण पत्र वितरित समहरों में मुख्यमंत्री योगिया दितनाथ पहुँचे हुए थे जिसकी अध्यक्षता प्रभारी मंत्री द्वारा सिंग चोहान और प्रदेश अध्यक्ष स्वतंद्र देव सिंग पहुंचे ट्राफिक नियमों की भाजपायों द्वारा बाइक तिरंगा रैली के दोरान धज्जिया उनाए गई ट्राफिक नियमों की धज्जियों पर यहां के भाजपास सांसद उपेंद्र ग्रावत अयोध्या भाजपास सांसद लल्लू सिंग सहित पुलिस अधिक्षक बारा बंकी आकाश तोमर ने क्या कुछ कहा सुनिये एक तरफ सरकार के सांसद अपने कर्तवियों से कार्वाही होगी वही एस्पी ने कहा इन्हें पहले जागरुक किया जाए उसके बाद कार्वाही होगी तिरंगा यात्रा इधर कब हुई तो सरकार जो है दमाव बना रही है जैसे किसी चीज की जब सुरुवात होती तो तुरंत नहीं लागो दीरे दीरे मान्य प्रदान मंतरी ने स्वचता का अभियान चलाया खुछ जाड़ू लेकर निकले दीरे दीरे उसका परभाव पड़ा हेलमेट भी भारती जंता पार्टी का कार करता भी समाज का एकांग उसमें भी धीरे-धीरे स्वाभावी के रूप से उसका परभाव होगा और हम लोग भी प्रयास कर रहे हैं कि हमारा कार करता सब हेलमेट लगा कर रहे हैं व्यक्तिकार भी मिल करके सामोहिक किसी कारक्रम में सब में हम लोग करते हैं कोई भी रहली हो या अकेले निकले या सामोहिक निकले हिर्मित लगाना चाहिए सब को कि तिरंगा यात्रा यात्रा यह हमारी पहले से प्रस्तावित थी और फिर बाद में यह लाभार्थी शमेलन का याउजन बाद में तय हुआ मनी मुक्यमंतरी जी को आना था तो इस तिरंगा यात्रा को इस कारिकम से जोड़ दिया गया तिरंगा यात्रा जैसे कि हमारी पार्टी के परंपरा है हर बर्स हम लोग तिरंगा यात्रा निकलते हैं तिरंगे का शमान करना बेस में तिरंगे को लहराना यह हमारी पार्टी का लोग हेलमेट नहीं लगाए हुए थे लेकिन आज आपने देखा कि गिने चुने लोग ऐसे थे जो हेलमेट नहीं लगाये थे लोग धिरे-धिरे इस मामने में जागरूख होंगे और हेलमेट लगाना शुरू करेंगे चुकि हेलमेट इसलिए सरकार ने अनिमार किया है कि जान सबसे ज़्यादा प्यारी है तो जान को बचाने के लिए हमको हेलमेट लगाना चाहिए मैं कारिकरताओं को संदेश यह देना चाहता हूं कि जो भी ट्राफिक के रूल बने हैं मोटर रूल बने हैं उनका पालंग किया जाए और रैली और तिरंगा यात्रा जो भी हम आयोजन करें तो उससे राहगीरों को कोई दिक्कत नो हो यह पूरी इस बात का पूरा इस बा अब इचालान की विएस्था हो गई है लेकिन पहले हम लोगों को जागरुक करने का प्रयास कर रहे हैं क्योंकि अभी नए चालान के रेट्स भी गंभीर बड़े हुए रेट्स लगे हैं तो फिर लोगों को हम पहले जागरुक करने का प्रयास कर रहे हैं सभी लोगों को क उससे हेलमेट यदि पहनेंगे या फिर बागी ट्राफिक नेमों का पालन करेंगे तो इस सब उनकी सुरक्षा के लिए है तो भी हम लोग का जागरुकता अभी हाँ चल रहा है यदि कोई लोग चिन्नित यदि हमारे द्वारा किये जाते हैं कि जोनों ने वाइलेशन किया है है दुकान नमबर 30 फ्लोही की सीडी खुला चबूत्रा नभीन सब्जी मंडी अस्थर मुनेरा अलहाबार है हमारा फोर नमबर है 90268304907985293736 और आप हमसे संपर्क कर सकते हैं 9696697571